बिहार के किसान जोकी सूचना की पारंपरिक श्रोत के आधार पर खेती कर रहे हैं उनके लिए वर्ष 2017 में एक क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ वे बिहार करशी विश्योविद्याले सबोर द्वारा खड़ा किया गया ICT आधारित इकरशी प्रणाली से अब पूरी तरह जोड़ चुके थे इसकी शुरुवात करने से पहले विश्योविद्याले में किये गए एक विस्तरित सरवेक्षन से पाया गया कि वर्तमान क्रशी सूचना प्रणाली धीमी है और किसानों तक विलंब से जानकारी पहुँचने से क्रशी उत्पादक्ता में कमी होती है इसी सरवेक्षन के आधार पर विश्योविद्याले के मौजूदा ICT सुविधाओं को मिला कर एक समग्र और अनोखा ICT आधारित क्रशी प्रणाली बनाया गया बिहार क्रशी विश्योविद्याले सबौर के इस अनोखे मौडल ने जहां क्रशी सूचनाओं से सीधे क्रशकों को जोड़ा वहीं 2017 में मुबाइल के शेत्र में हुए 4G क्रांती ने इस परियोजना को और भीत दिवरता प्रदान किया विगत 2012 से 5 जिलों में पाइलट योजना के सफलता पुर्वक चलने के बाद अब पूरे तरह से बिहार के 21 जिले में एक्रशी प्रशार प्रणाली क्रियानवित होने लगी इस परियोजना के तहट हर रोज विश्व विद्याले से 4 कृशी विज्यान के इंद्र जोडते हैं और इस प्रकार रोजाना लगभग 100 किसान प्रसेक्शन लेते हैं प्रत्य एक महिने के लिए वीडियो कॉन्फरेंसिंग का विशय क्रिशी विज्यान केंद्रों के किसानों की जरूरत और मांग के अनुसार तै की जाती है वीडियो कॉन्फरेंसिंग से दिये जा रहे प्रसिक्षन को किसानों में विशय के अनुरूप समझ विक्सित करने के लिए विश्व विद्याले ने एक अनूठा प्रयोग आउटडोर ब्रॉटकास्ट सिस्टम टीबी यू मॉडल के रूप में किया है किसान इसके जरिये सीधे खेतों में चल रहे प्रयोगों को देख रहे हैं कृशी ग्यान अब किसानों की द्वार विहार कृशी विश्व विद्याले के अनूठे पहल से किसानों को अपने गाउं और कस्पों में ही कृशी ग्यान को परूसा जा रहा है इस तरह के दो किसान ग्यानरत किसानों की सेवा में निरंतर गाउं में घूम रहे हैं इसमें लगे बड़े स्क्रिन में बिहार कृषी विश्यविद्याले सब और की मीरिया सेंटर से बनी कृषी फिल्मों को प्रदर्शित किया जाता है साथ ही एक स्क्रीन रत के प्रदर्शनी कक्ष में लगी है इस प्रदर्शनी कक्ष में मौसम के अनुरूप कृषी प्रदर्शनी लगाई जाती है इसके अलावा एक मिट्टी जाज प्रयोक शाला भी रत में मौजूद है जरुरत के आधार पर TVU मौडल से रत को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से जोड़ा भी जाता है विहार कृशी विश्वविद्याले देश के उन चुनिंदा विश्वविद्यालें में से एक है जहां कृशी आधारित किसानों प्योगी फिल्मों का निर्मान किया जा रहा है इन फिल्मों का प्रदर्शन किसान ज्यानरत के अलावे माइक्रो SD कार्ड में डाल कर किसानों को उपलब्द कराया जाता है इसके अलावा फिल्मों को सोशल मीडिया जैसे यूट्यूब, वाटसेप और फेस्बुक के माध्यम से प्रेशित की जाती है इसका असर यह है कि विश्वविद्याले का यूट्यूब चैनल आज देश के सबसे अधीक देखे जाने वाले विश्वसनिये यूट्यूब चैनलों में शामल है लगभग चार करोर लोग अभी इस चैनल को देख चुके हैं और करीब साड़े तीन लाग से अधीक सबस्क्राइबर भी हैं दर्शकों के बहतर रुझान के कारण गूगल यूट्यूब द्वारा क्रीटर अवार्ट से भी नवाजा गया है रेडियो प्रसार का एक सरशक्त माध्यम रहा है विश्योविद्याले द्वारा क्रिशी प्रसार और जन जागरुपता के लिए दो सामुदाइक रेडियो स्टेशन का संचालन किया जा रहा है एक क्रिशी विज्यान केंद्रबाद पटना से 91.2 MHz पर किया जा रहा है वहीं दूसरा सामुदाइक रेडियो का प्रसारण बिहार क्रिशी विश्योविद्याले परिसर से 90.8 MHz पर FM Green के नाम से हो रहा है इन कारियों के अलावे बिहार क्रिशी विश्योविद्याले सबोर अपने किसानों को अन्य सुलब माध्यमों जैसे टोल फ्री नंबर पर तौरिद जानकारी वाट्शेब दोरा तस्वीरे भेचकर सटिक जानकारी उपलब्द कराना SMS द्वारा मौसम पुर्वानुमान देना इन सभी सुविधाओं को किसानों तक उपलब्द करा रहा है इस प्रकार जब देश के विभिन छेत्रों में संचार क्रांती विस्तार ले रहा था तब बिहार कृषी विश्विध्याली सबोर ने कृषी शेत्र में भी ICT आधारित E कृषी प्रणाली का आगाज किया और हासिये पर पड़े कृषक वर्ग को मुख्य धारा से जोडने का अथक प्रयत्न किया हमारी सफलता कृषी ज्यान को तिवरता की साथ किसानों तक पहुँचाने के रूप में सामने आ रहे हैं बिहार कृषी विश्योविद्याले के इन ही कारियों को भारत सरकार के प्रशासनिक सुधार और लोग शिकायत विभाग ने नागरिक केंडरित उतक्रिष्ठ कारियों के लिए राश्ट्रिय E-Governance अवार्ड दिया इसी वर्ष मीडिया सेंटर द्वारा बने फिल्म उम्मीद ए होप को राश्ट्रिय ग्रामीन विकास इवं पंचायती राज संस्थान द्वारा आयोजित पाचवी राश्ट्रिय फिल्म फेस्टिवल अवार्ड में दूसरा स्थान प्रावार्ड दूस्थान अप्थुआ है